चीन के राश्ट्रुपती शी जिन पिंग को इन दिनों कई मोर्चों पर मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है और ऐसे ही मुश्किल वक्त में सत्रवी वर्षगाठ मनाने का मौका आया है वास्तव में शी जिन पिंग अपने साथ साल के शासन के सबसे मुश्किल दौर से गुजर रहे हैं हौंग कॉंग में विरोध प्रदर्शन थमने का नाम नहीं ले रहा है जबके दुरलब घटना क्रम में चीन की सत्तारूड कम्यूनिस्ट पार्टी ने हौंग कॉंग के विवादस्पद प्रतरपन बिल को आधिकारिक तौर पर वापस ले लिया है हौंग कोंग के दैनिक समाचर पत्र ने इसे पार्टी के लिए सबसे बड़ा नुकसान बताया है एक दबंग और मजबूत सरकार के सामने युवा चातरों के विरोध प्रजशन की तस्वीरें दुनिया के सामने पहुंचे ऐसा शी जिन पिंग नहीं चाहते होंगे खास कर तब जब देश अपनी स्थापना की वर्षगाठ मना रहा हो शी जिन पिंग का 3 सितंबर का भाषण चीनी सरकारी टीवी चैनल सिसी टीवी पर शाम के प्राइम टाइम में छाया रहा इस भाषण में शी जिन पिंग ने सुईकार किया है कि हॉँगकॉंग, मकाव और ताइवान में पार्टी की चुनौतियां बढ़ती जा रही है चीन के शिंजियांग प्रांथ के वीगर मुसलमानों के खिलाफ सरकार की नीतियों को लेकर अंतर राश्ट्रे स्तर पर आलोचना भी बढ़ रही है इन सब के अलावा अमरीकी राश्ट्रुपती डोनल्ड ट्रम भी शी जिन पिंग के लिए लगातार सिरदर्ध साबित हो रहे हैं चीन और अमरीका के बीच व्यपार गतिरोध तूट नहीं पाया है जिसकी आच अब दोनों देशों के रिष्टों के दूसरे क्षेत्रों में भी पहुँच चुकी है अगर दोनों देशों के बीच कारोबारी समझाता हो भी जाए तो ये कहना सही ही होगा कि चीन अमरीका के संबंधों में तेजी से टकराव बढ़ रहा है शी जिन्पिंग की विदेशनीती बेहद मुखर है उन्होंने पहले की राश्टुपतियों से ज्यादा इस पर ध्यान दिया है इसके चलते भी पश्चिमी देशों में चीन के प्रभतुव का विरोध बढ़ रहा है शी जिन्पिंग की सबसे एहम विदेशनीती बेल्ट एंड रोड इनिशेटिव को भी कुछ देशों में जटका लगा है ट्रेड वार के चलते घरेलू मोर्चे पर चीनी अर्थ विवस्था पर दबाव बढ़ा है जो पहले से ही मुश्किल में है उपभोगताओं की क्रेश शक्ति कम हुई है बेरोजगारी और प्रती परिवार कर्ज बढ़ा है सबसे एहम बात ये है कि कामकाजी आबादी तेजी से कम हो रही है बीते तीन दशक में सबसे कम GDP ग्रोथ रेट इसी साल दर्श किया गया विदेशी आलोचक, शी जिनपिंग की इसलिए भी आलोचना करते आये हैं कि वे आर्थिक सुधारों को लागू नहीं कर पाए हाला कि चीन की सरकारी मीडिया इस नरेटिव को बढ़ावा दे रही है कि चीनी अर्थिविवस्था की फ्लेक्सिबिलिटी उतार चड़ाव जहिलने में सक्षम है इन सब के अलावा चीनी राष्ट्रपती को एक अनोखी समस्या का सामना भी करना पड़ रहा है खास बात ये है कि सूर मास के बढ़ते दाम की समस्या आम लोगों से सीधे जुड़ी हुई है चीन में ये पूरा साल सूरों के साल के तौर पर मनाया जा रहा है चीनी अधिकारियों के सामने इस साल सबसे बड़ी मुश्किल यही है कि वे लगातार कोशिशों के बाद भी सूर के मास की कीमतों पर अंकुष नहीं लगा पा रहा है सरकारी मीडिया शी जिन बिंग को लोगों का नेता बताता रहा है लेकिन सूर मास की बढ़ती कीमत उनकी छवी को प्रभावित जरूर करेगी चीन के उपफरधार मंतरी हू चुन हुआ ने अगस्त के अंत में चेतावनी देते हुए कहा था कि अगर लोग सूर का मास खरीद नहीं पाएंगे तो ये पार्टी की छवी को नुकसान पहुचाएगा उन्होंने इस बात पर जोर दिया था कि सूर के मास का उतपादन बढ़ाना सबसे बड़ी राजनितिक चनौती है हौंग कॉंग से बरकाशित साउट चाइना मॉर्निंग पोस्ट अकभार ने 15 सितंबर को लिखा है कि खाने का कोई एक आइटम अभी देश की राजनिती में बेहत एहम हो गया है ऐसा कम ही देखने को मिलता है अखबार ने ये भी लिखा है कि शी जिन पिंग को किसी चुनावी दबाव का सामना नहीं करना पड़ रहा है लेकिन अगर वे लोगों की मुश्किलों को कम करने की कोशिश में नाकाम रहते हैं तो इस मुद्दे पर लोगों के बढ़ते आक्रोश से उनके दबदबे और उनके नित्रित्व के खिलाव आकरोश पड़ सकता है इस बात में कोई शक नहीं है कि शी जिन पिंग माउट से तुंख के बाद सबसे मजबूत निता हैं सारी ताकत उनके इर्दगिर्द ही है ऐसे में अगर कुछ गलत होता है तो उसका दोश भी उन्हें ही झेलना पोगा चीनी राजनिती ट्रांसपेरेंट नहीं है इसे देखते हुए ये बताना मुश्किल ही है कि उनके खिलाफ कोई गतीवीधी चल रही हो अगर ऐसा परदे के पीछे हो भी रहा हो तो अस्तंतोश को तुरंस शांत करा दिया जाता है उम्मीद के मताबिक ही चीन की सरकारी इंडिया में इन नीतियों की नाकामे का जिक्र नहीं मिलता है इन चुनौतियों की वजए आउटसाइड फैक्टर्स और अंसर्टेनिटी को बताया जाता है जापानी अकबार ने कई एशियन रिव्यू ने 12 सितंबर को पार्टी सुत्रों के हवाले से लिखा है कि शी जिन पिंग धीरे धीरे पार्टी पर अपनी पकड़ को सकते हैं वैसे अगर लोगों का भरोसा उन पर कायम रहा और पार्टी उनके साथ खड़ी रही तो शी जिन पिंग मौजूदा चुनौतियों के बहाने ज्यादा ताकतवर भी हो सकते हैं लेकिन अती राश्ट्रुवाद क कि और कदम बढ़ाना परियाप्त नहीं होगा